नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC utkarsh में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी। हाल ही में नासा ने एक पिक्चर शेयर की थी जिसमें सुनीता विलियम्स बस बोन्स एंड स्किन लग रही थी, यानी कि उनका स्वास्थ्य बहुत बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है। माना जाता है कि फरवरी 2025 में इलॉन मस्क की कंपनी इन्हें वापस लाएगी। ऑफ कोर्स ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन है ये काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक है। हालांकि सुनीता विलियम्स ने खारिज कर दिया है कि उनके स्वास्थ्य में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इतने लंबे समय तक स्पेस में रहने की वजह से ह्यूमन बॉडी काफ़ी चेंज हो जाती है और किस प्रकार से ये प्रभावित होती है ये खुद में ही एक साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट है। इसके बारे में हम विस्तृत तौर से आज चर्चा करेंगे। जिन स्टूडेंट्स ने मेरी ये क्लास मिस कर दी है, जो कि 15 नवंबर को हाल ही में हुई है, आज ही हुई है इनफैक्ट 12 बजे की लाइव क्लास थी और ऐसी बहुत सारी क्लासेस अध्ययन सीरीज़ के अंतर्गत आएंगी अलग अलग टीचर्स की। इसके बारे में हमने ऑलरेडी टाइम टेबल डिस्कस कर लिया है। 38 आवर्स में ज्योग्राफी और करंट अफेयर्स से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो मैं कवर कराऊंगी। दीपक सर हिस्ट्री देखेंगे और ऐसे ही बहुत सारे टीचर्स हैं जो अन्य इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स देखेंगे। ठीक है, तो ये ज़रूर देखिएगा, इसको शेयर भी करिएगा। चलिए, सुनीता विलियम्स, ये जो पर्टिकुलर पिक्चर है, जब दिवाली थी तब सुनीता विलियम्स जो कि मूल रूप से भारतीय हैं, इन्होंने बताया था दिवाली का महत्व और दिवाली भी सबको विश की थी। हाल ही में भारतीय मूल की अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स ने अंतरिक्ष में कई महीनों बिताने के बाद स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को व्यक्त किया है। थोड़ा बहुत तो हो ही रहा है। एक साक्षात्कार में उन्होंने अपने शारीरिक स्थिति के बारे में जानकारी साझा की, जिससे लंबी अवधि के मिशन के दौरान उनका वजन घटा है और उनके शरीर में होने वाले बदलाव के बारे में अटकलें पर विवाद भी चल रहे हैं। बताया जाए कि स्टारलिंक, बोइंग का जो स्टारलिंक गया था और इस स्टारलाइनर गई थी और स्टारलाइनर वापस नहीं आ पाई क्योंकि इसमें हीलियम का मतलब स्टारलाइनर वापस आ गई बट इनके साथ नहीं आ पाई। रीज़न क्या था? Helium leak. और डर था कि अगर इनको वापस लाया जाए तो जो कल्पना चावला के साथ हुआ कोलंबस में, इसी तरह की एक और दुर्घटना सुनीता विलियम्स के साथ ना हो जाए, बुच विलमोर के साथ ना हो जाए। तो इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। सुनीता विलियम्स इसी साल जून में 8 दिनों के मिशन पर अंतरिक्ष में गई थी, लेकिन बीते 150 दिन में के बाद भी वो वापस नहीं आ पाई हैं। विलियम्स ने हाल ही में न्यू इंग्लैंड स्पोर्ट्स नेटवर्क के साथ इन फ्लाइट साक्षात्कार के दौरान अपने अनुभव के बारे में बताया कि इतने लंबे समय से, हालांकि इससे पहले भी सुनीता विलियम्स इससे लंबे समय के लिए, समय अवधि के लिए रही हैं, बट उस समय अलग तरह की प्रिपरेशंस की गई थी। इस बार तो बस वो 8 दिन के लिए जाने वाली थी, बट अभी क्योंकि शिप में लीकेज हो गया इसकी वजह से वो वापस नहीं आ पाई। साक्षात्कार में उन्होंने अपने स्वास्थ्य के बारे में जानकारी दी क्योंकि वह अपना मिशन जारी रख रही हैं, जिसका उद्देश्य वैज्ञानिक ज्ञान को आगे बढ़ाना है <clears throat> और नासा के आर्टेमिस कार्यक्रम के हिस्से के रूप में चंद्रमा और मंगल के भविष्य में मानव अन्वेषण के लिए तैयार होना है। सुनीता विलियम्स 322 दिन तक कुल अवधि अंतरिक्ष में रह चुकी हैं। मतलब अभी तो 150 दिन हुए हैं, इससे पहले भी ये लंबे समय के लिए रही हैं। इनका जन्म 19 सितंबर 1965 में हुआ था। माता पिता ओहायो में डॉक्टर दीपक और बोनी पांड्या के घर में इनका जन्म हुआ। 1987 में फिजिकल साइंस में इन्होंने बैचलर ऑफ साइंस किया। उसके बाद 1995 में इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में मास्टर्स ऑफ साइंस किया। इसके अलावा 1988 में नासा की एस्ट्रोनॉट और यूएस नेवी की रिटायर्ड कैप्टन रही हैं। विलियम्स ने 2 मिशनों में अंतरिक्ष में 322 दिन बिताए हैं कुल मिला के। इसके अलावा कुल 50 घंटे और 40 मिनट के 7 स्पेस वॉक्स भी किए हैं। 7 स्पेस वॉक्स, यानी कि ये बाहर भी अपने यान से निकली थी। स्पेस वॉक उसी को कहा जाता है। बुच विल्मोर ये 178 दिन तक अंतरिक्ष में रह चुके हैं। बुच विल्मोर बोइंग मिशन के कमांडर रहे हैं। 29 दिसंबर 1962 को इनका जन्म हुआ। माता पिता इनके यूजीन और फेयर विल्मोर रहे हैं। इनकी भी एक्सपीरियंस काफ़ी लंबी रही है। अगर बात करें 2000 से नासा से एस्ट्रोनॉट ऑफ और यूएस नेवी के रिटायर्ड कैप्टन रहे हैं। विल्मोर ने 2 मिशनों में अंतरिक्ष में 178 दिन बिताए हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से इनका एक्सपीरियंस रहा है, इनको वेल ट्रेन किया जाता है इन सब चीज़ों के लिए। विलियम्स के स्वास्थ्य के बारे में चिंताएं हाल ही में तब सामने में आई जब अंतरिक्ष में उनकी तस्वीरों से पता चला कि वो बहुत ज़्यादा दुबली दिख रही हैं, जिससे अंतरिक्ष में तेज़ी से वजन कम होने के बारे में सवाल उठाए गए। हालांकि विलियम्स ने अपने साक्षात्कार में इन चिंताओं को स्पष्ट रूप से कहा कि बहुत ज़्यादा गंभीर बात नहीं, घबराने की बात नहीं, ये आम है। स्पेस स्टेशन पर बहुत बदलाव होते रहते हैं या मज़ेदार है। मुझे लगता है कि कुछ अफवाहें हैं कि मेरा वज़न कम हो रहा है, बात तो सच है, पर वो उनका बड़प्पन है और उनकी मेच्योरिटी है जो ये बताना चाह रही हैं कि ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। हमारे पास स्प्रिंग मास है जिससे हम अपना वज़न मापते हैं। उन्होंने कहा कि हमने अपने वज़न को मापा है। बुच और मेरा वज़न उतना ही है जैसा हमने यहाँ आने पर किया था, ये उनका कहना है। विलियम्स ने बताया कि अंतरिक्ष में रहने के प्रभाव उनके शरीर के माइक्रोग्रेविटी के अनुकूलन में स्पष्ट है, यानी कि यहाँ पे जिस प्रकार जितनी ज़्यादा कहीं कहीं की ग्रेविटी होती है उतना ज़्यादा वहाँ वज़न माना जाता है। तो सुनीता विलियम्स कह रहे हैं क्योंकि वहाँ पे माइक्रोग्रेविटी है, वहाँ पे ग्रेविटी जितनी अर्थ पे है उस हिसाब से नहीं देखी जा रही है, इस वजह से वहाँ पे इनका वज़न थोड़ा डिफरेंट है जो स्प्रिंग मास से ये मापते हैं। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण परिवर्तन शारीरिक तरल पदार्थों में बदलाव होता है। जो आपका ग्रेविटी है ये सारे जो फ्लूइड्स आपकी बॉडी में है इसको वेल डिस्ट्रीब्यूटेड रखता है। हालांकि माइक्रोग्रेविटी अलग रूप से तरल पदार्थों को बांटती है, जिसके कारण पूरे शरीर में तरल पदार्थों के पुनर्वितरण के कारण अंतरिक्ष यात्रियों के सिर बड़े दिखाई देते हैं। हम पिछले कुछ महीनों से यहाँ हैं और हमने यहाँ कसरत शुरू की है, मतलब कसरत ये वहाँ पे रेगुलर करना होता है ताकि आपकी बॉडी हेल्दी रहे। इसके अलावा हमारे पास एक ट्रेडमिल है, उन्होंने कहा, और साथ ही साथ भारोत्तोलन उपकरण भी हैं। उन्होंने अपने शरीर पर व्यायाम के प्रभाव के बारे में चर्चा की। निश्चित रूप से कह रही हैं कि भारोत्तोलन जो कि ऐसा कुछ नहीं है, ये हर समय करती रहती हैं। इसके अलावा अंतरिक्ष में हड्डियों का स्वास्थ्य के बारे में बात करते हैं तो विलियम्स की टिप्पणियों ने हड्डियों के स्वास्थ्य के बारे में हमारे ध्यान को केंद्रित किया है। अंतरिक्ष यात्रियों के सामने आने वाली चुनौतियों को भी उजागर किया है। अंतरिक्ष में गुरुत्वाकर्षण की अनुपस्थिति से हड्डियों का घनत्व कम हो जाता है। विशेष रूप से रीढ़, कूल्हे और पैरों जैसे वजन सहन करने वाली हड्डियों में पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण हड्डियों की मजबूती को बनाए रखने में मदद भी करता है। लेकिन जो माइक्रो ग्रेविटी है, सूक्ष्म गुरुत्वाकर्षण में अंतरिक्ष यात्री प्रति माह 1 से 2% तक हड्डी का द्रव्यमान भी खोते हैं। इससे निपटने के लिए विलियम्स जैसे अंतरिक्ष यात्री हड्डियों के नुकसान को रोकने और अपनी हड्डियों के घनत्व को बनाए रखने के लिए प्रतिदिन भारोत्तोलन, स्क्वाट और ट्रेडमिल वर्कआउट सहित प्रतिरोध अभ्यास करती हैं। इन प्रयासों के बावजूद हड्डियों के नुकसान को पूरी तरह से रोकना एक चुनौती बनी रहती है, जिससे फ्रैक्चर और ऑस्टियोपोरोसिस होने के खतरा बना रहता है। मतलब ज़रा सा भिड़ गया और हड्डी टूट गई, क्योंकि बोन डेंसिटी काफ़ी कम हो जाती है। इसके अलावा रेडिएशन से भी एक्सपोजर होता है। स्पेस में बहुत सारे ऐसे रेडिएशंस हैं जो आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं और लंबे समय तक रेडिएशन में रहना यानी कि कैंसर होने की चुनौती होती है। इनसफिशिएंट बोन फॉर्मेशन भी होती है, नर्वस सिस्टम भी ख़राब होने लगता है, बॉडी के फ्लूइड्स ख़राब होने लगते हैं, मसल वीकनेस आ जाती है। साथ ही साथ अंतरिक्ष में गुरुत्वाकर्षण की कमी के कारण सुनीता की मांसपेशियां कमज़ोर हो सकती हैं। लंबा समय बिताने पर उनकी हड्डियां भी कमज़ोर हो सकती हैं। हर महीने उनकी हड्डियों का घनत्व 1% कम भी हो सकता है। लंबे समय तक अंतरिक्ष में रहने पर उनको space flight associated neuro ocular syndrome का सामना भी करना पड़ सकता है। इस समस्या में आंखों की नसों पर बहुत दबाव पड़ता है और इससे नज़र कमज़ोर हो जाती है। अंतरिक्ष में इनके उच्च स्तर के रेडिएशन का सामना इनको करना पड़ रहा है और भविष्य में कैंसर होने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। 371 दिन अंतरिक्ष में बिताने वाले फ्रैंक में कुछ बदलाव दिखे थे। इनसे पहले भी 371 दिन का रिकॉर्ड होल्डर एक व्यक्ति थे, फ्रैंक नाम था उनका, और उनके शरीर में भी कुछ बदलाव देखने को मिले थे। क्या क्या थे ये बदलाव? इनसे पहले कई अंतरिक्ष यात्रियों अंतरिक्ष में लंबा समय बिता चुके हैं। अंतरिक्ष में रहने वाले का रिकॉर्ड होल्डर रूस के वालेरी के नाम है। उन्होंने अंतरिक्ष में 437 दिन बिताए हैं। बीते वर्ष अमेरिका अंतरिक्ष यात्री फ्रैंक 371 दिन अंतरिक्ष में रहने के बाद वापस लौटे। इन पर जो शोध हुई उसमें पता चला उन्होंने नज़र संबंधी समस्याएं हुई, इनके डीएनए में भी बदलाव आ गया, वजन में कमी आई और इम्यून सिस्टम में परिवर्तन देखने को मिला, जो कि पृथ्वी के अकॉर्डिंग आपकी बॉडी अलग रहती है, स्पेस के अकॉर्डिंग आपकी बॉडी थोड़ी अलग हो जाती है। विलियम्स और उनके साथी अंतरिक्ष यानी कि बैरी बुच विल्मोर लगभग 5 महीने से इंटरनेशनल स्पेस सिस्टम में फंसे हुए हैं और यहाँ एस्ट्रोनॉट आते जाते रहते हैं ताकि अलग अलग साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स वो खुद भी कर सके और उनकी बॉडी पे भी जो असर आ रहे हैं उसको भी माप सके। दोनों ने 5 जून को बोइंग के स्टारलाइनर अंतरिक्ष यान पर अपनी पहली चालक दल की उड़ान के लिए उड़ान भरी थी। 6 जून को अंतरिक्ष स्टेशन पर ये पहुंचे, लेकिन स्टारलाइन में <clears throat> हीलियम लीक और थ्रस्टर में खराबी के चलते हुए इन्हें वापस नहीं लाया जा सका। बीते 6 सितंबर को स्टारलाइनर को क्रू के बिना वापस पृथ्वी में लाया गया। नासा ने 24 फरवरी को बताया कि सुनीता विलियम्स और बुच विल्मोर 2025 तक धरती पर लौटेंगे। इसके अलावा सुनीता और बुच विल्मोर बोइंग और नासा के joint crew flight test mission पर गए थे। सुनीता स्पेसक्राफ्ट की पायलट इसमें थी। इसके अलावा उनके साथ गए बुच विल्मोर इस मिशन में कमांडर थे। दोनों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में 8 दिन रुकना था, बट ये ऑफकोर्स एक्सटेंड हो गया। लॉन्च के समय Boeing defence space and security के प्रेसिडेंट और सीईओ ने कहा कि इस स्पेस रिसर्च के नए युग की शानदार शुरुआत बताई थी। साथ ही साथ मुख्य उद्देश्य था कि स्पेसक्राफ्ट के एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस स्टेशन तक ले जाकर वापस लाने की क्षमता दिखाना चाह रहे थे, क्योंकि देखो बोइंग के जो एयरक्राफ्ट्स हैं उनके साथ हाल ही की कुछ दुर्घटनाओं की वजह से इनका नाम खराब हो गया था। तो जैसे स्पेस एक्स इलॉन मस्क की एक प्राइवेट कंपनी है, इन्होंने भी सोचा हम भी अपनी प्राइवेट कंपनी की वजह से आगे बढ़ें, बट ऐसा हो नहीं पाया। एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस स्टेशन पर 8 दिन रिसर्च करनी थी। सुनीता और विल्मोर पहले एस्ट्रोनॉट्स हैं जो कि एल्टिस we rocket के जरिए स्पेस ट्रैवल पर भेजे गए थे। इसी के दौरान उन्होंने स्पेसक्राफ्ट और मैनुअली भी उड़ाया था। फ्लाइट टेस्ट से जुड़े कई तरह के ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करना था। यहाँ पे अगर हम देखें, बोइंग और नासा मिलकर ये स्टारलाइनर बनाया था। बोइंग कंपनी अपने CST-100 Starliner spacecraft को स्पेस कैप्सूल कहती है। इसको America space research centre research agency NASA ने अपने कमर्शियल क्रू प्रोग्राम के तहत बोइंग से मिलकर बनाया था। ठीक है, इसके अलावा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, ये एक्चुअली LEO यानी कि लोअर अर्थ ऑर्बिट, पृथ्वी के चारों ओर के कक्षाओं पर घूम रहा था। स्टारलाइनर स्पेसक्राफ्ट के लॉन्च के समय ही उसमें कई दिक्कतें चल रही थी, तभी इसका लॉन्च भी थोड़ा डिले हो गया था और इसके चलते 5 जून से पहले भी कई बार इसकी लॉन्चिंग फेल हुई थी। लॉन्च के बाद भी स्पेसक्राफ्ट में दिक्कतों की खबर आई थी। उसका ढांचा मजबूत बना रहता है। माफ़ कीजिएगा, नासा ने बताया कि स्पेसक्राफ्ट के सर्विस मॉड्यूल के थ्रस्टर में एक छोटा सा हीलियम लीक आया था। स्पेसक्राफ्ट में बहुत सारे थ्रस्टर थे, बट इसके वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी थी। हो सकता है सुनीता विलियम्स अगर इसमें आती तो उनके साथ हादसा हो सकता था। ठीक है, इसके अलावा इससे संबंधित एक प्रश्न देख लेते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। सुनीता और बुश विल्मोर बोइंग और नासा के joint crew flight test mission पर गए थे। पहला, इस मिशन का मुख्य उद्देश्य स्पेसक्राफ्ट की एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस स्टेशन तक ले जाकर वापस लाने की क्षमता साबित करना था। तो आपको बताना होगा इनमें से कौन सा कथन सत्य है और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं इसके बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया। Stay updated.